नमस्कार, मैं हूं सोनी सिंह और आपका स्वागत करती हूं अपने चैनल Vindhya में। नवरात्र के चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा की जाती है। यह माँ दुर्गा का चौथा स्वरूप है। शास्त्रों के अनुसार अपनी मंद मुस्कुराहट व अपने उदर से ब्रह्मांड को जन्म देने के कारण इन्हें kushmandadevi के नाम से जाना जाता है। माँ कुष्मांडा तेज की देवी का प्रतीक है। मान्यता है कि ब्रह्मांड के सभी प्राणियों में जो तेज है वह माँ कुष्मांडा की देन है। माँ कुष्मांडा का स्वरूप। माँ कुष्मांडा की आठ भुजाएं हैं। माँ को अष्टभुजा देवी के नाम से भी जाना जाता है। इनके सात हाथों में कमंडल, धनुष, बाण, कमल पुष्प, अमृतपूर्ण कलश, चक्र तथा गदा है। आठ हाथ में जपमाला है। माँ सिंह का सवारी करती हैं। नवरात्र के चौथे दिन का शुभ रंग। नवरात्र के चौथे दिन हरा रंग पहनना शुभ माना जाता है। मान्यता है कि माँ कुष्मांडा को हरा रंग अति प्रिय है। माँ कुष्मांडा का भोग। माँ कुष्मांडा को भोग में मालपुआ चढ़ाया जाता है। मान्यता है कि इस भोग को लगाने से माँ कुष्मांडा प्रसन्न होती हैं और भक्तों पर अपना आशीर्वाद बनाए रखती हैं। माँ कुष्मांडा पूजा विधि। सबसे पहले स्नान आदि से निर्वृत्त हो जाएं। इसके बाद माँ कुष्मांडा का ध्यान कर उनको धूप, गंध, अक्षत, लाल पुष्प, सफेद कुम्हड़ा, फल, सूखे मेवे और सौभाग्य का सामान अर्पित करें। इसके बाद माँ कुष्मांडा को हलवे और दही का भोग लगाएं। आप फिर इसे प्रसाद के रूप में ग्रहण कर सकते हैं। माँ का अधिक से अधिक ध्यान करें। पूजा के अंत में माँ की आरती करें। माँ कुष्मांडा की व्रत कथा। पौराणिक मान्यता के अनुसार माँ कुष्मांडा से तात्पर्य है कुम्हड़ा का। कहा जाता है कि माँ कुष्मांडा ने संसार के दैत्यों के अत्याचार से मुक्त करने के लिए ही अवतार लिया था। इनका वाहन सिंह है। हिंदू संस्कृति में कुम्हड़े को कुष्मांड कहते हैं, इसलिए इस देवी को कुष्मांडा। पौराणिक कथाओं के अनुसार जब सृष्टि का अस्तित्व नहीं था, देवी ने ही ब्रह्मांड की रचना की थी। इन्हें आदि स्वरूपा और आदि शक्ति भी कहा जाता है। मान्यता है कि इनका निवास सूर्यमंडल के भीतर के लोक में स्थित है। इस दिन माँ कुष्मांडा की उपासना से आयु, यश, बल और स्वास्थ्य में वृद्धि होती है। देवी कुष्मांडा मंत्र। या देवी सर्वभूतेषु माँ कुष्मांडा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो वीडियो को लाइक करें, अपनों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।